Hello Dosto, This is DEEPAK MISHRA और आज मैं आपको मार्केट में हम जब कोई शेयर को बाय कर लेते हैं, बाय करने के बाद हम उसमें स्टॉप लॉस को लगाते हैं। जैसा कि मैंने आपने पिछली, अपनी पिछली वीडियो में आपको दिखाया था कि स्टॉप लॉस को हम कैसे लगा सकते हैं, उसको आप चाहें तो आई बटन में जाके आप देख भी सकते हैं, ऊपर आई बटन में देख लीजिएगा कि स्टॉप लॉस कैसे लगाते हैं। आज मैं आपको यहाँ पर ये बताऊंगा कि स्टॉप लॉस को ट्रेल कैसे किया जाता है, स्टॉप लॉस ट्रेल कैसे करते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि आपके सामने ये एक शेयर है बैंक निफ्टी का स्ट्राइक प्राइस का उनचालीस हज़ार दो सौ का कॉल, और उनचालीस हज़ार दो सौ के कॉल को मैंने पहले से परचेस करके रखा हुआ है। जैसा कि मैं आपको ऑर्डर में दिखा रहा हूँ, ये देखिए ऑर्डर, ऑर्डर में ये दिख रहा है आपको यहाँ पर कि ये ग्या-, दस रुपये पंचानवे पैसे पे मैंने ख़रीदा हुआ है, पच्चीस शेयर यानी एक लॉट बाय किया हुआ है। अब इसमें मैं स्टॉप लॉस को कैसे लगाऊंगा और स्टॉप लॉस को ट्रेल कैसे करते हैं वो दिखा रहा हूँ। तो अपन अपन सबसे पहले यहाँ से पोर्टफोलियो में जाएंगे, तो पोर्टफोलियो में जाने जाते हैं अपन। ये देखिए अभी इसमें मैं ये देख रहा हूँ कि इसमें सोलह रुपये पच्चीस पैसे अठारह रुपये समथिंग का फ़ायदा हो रहा है, क्योंकि मेरा रेट ऊपर जा चुका है। अब मैं स्टॉप लॉस को ट्रेल करने के लिए सबसे पहले इसमें स्टॉप लॉस लगाऊंगा। वो स्टॉप लॉस लगाने के लिए मैं यहाँ पर इसी में जाता हूँ, एग्जिट में जाता हूँ। एग्जिट में जाने के बाद मैं यहाँ पर एसएल में सेलेक्ट करता हूँ। एसएल में सेलेक्ट करने के बाद मैं यहाँ पर एक प्राइस, मेन प्राइस डालता हूँ, जो कि मैं डाल रहा हूँ, अ, नौ रुपये, नौ रुपये न करके मैं आठ रुपये पचास पैसे कर देता हूँ इसको, और नीचे आता हूँ और ट्रिगर प्राइस को मैं यहाँ पर आठ रुपये सत्तर पैसे कर देता हूँ। ये मैंने स्टॉप लॉस को लगा दिया। अब मेरा स्टॉप लॉस लग गया। जैसा कि आप ऑर्डर पे देख पा रहे हैं, मैं ऑर्डर पे, इस ऑर्डर पे जाके आपको दिखाता हूँ। ये देखिए स्टॉप लॉस को मैं अपने ओपन पे, ये ओपन में मैं दिखा रहा हूँ आपको, मेरा स्टॉप लॉस जो लगा हुआ है वो आठ रुपये पचास पैसे की मेन प्राइस में और आठ रुपये सत्तर पैसे की ट्रिगर प्राइस में मैंने स्टॉप लॉस लगा रखा है। अगर आठ रुपये पचास पैसे और आठ रुपये सत्तर पैसे के बीच मेरा रेट आएगा तो मेरा स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा और मेरा को नुक-, यहाँ पर नुकसान भी हो जाएगा कुछ। तो अब मैं देख, और मैंने ऑलरेडी इसको मैं एक्सिक्यूट में देख रहा हूँ और आपको बताया भी है कि यहाँ दस रुपये पंचानवे पैसे में मैंने इसको ख़रीदा है, मतलब दस रुपये पंचानवे पैसे में मैंने इसको बाय किया है। अब मैं इसका वेट करूँगा, मैं ऑलरेडी प्रॉफिट में हूँ और प्रॉफिट में ऊपर जा रहा हूँ, बारह रुपये समथिंग आ गया है मेरा। मैं स्टॉप लॉस को ट्रेल कैसे करते हैं अब आपको बताऊंगा। तो मुझे दिख रहा है कि मेरा फ़ायदा हो गया है। अब फ़ायदा हो गया है, मुझे टारगेट बुक नहीं करना है, मुझे यहाँ पर अपना प्रॉफिट बुक नहीं करना है, मुझे और देखना है कि मार्केट क्या और ऊपर जाएगा और और ऊपर जाने पे मेरा कितना प्रॉफिट होना है। तो मैं आपको यहाँ पर अब यहाँ देख रहा हूँ कि बारह रुपये तीस पैसे चालीस पैसे आ गया है, बारह रुपये पचास पैसे आ गया है। तो मैं अपने स्टॉप लॉस को और आगे बढ़ाता हूँ। मैं फिर से ऑर्डर पे जाऊँगा, ऑर्डर पे ओपन पे जाऊँगा। ओपन पे जाने के बाद मैं स्टॉप लॉस को अपने सेलेक्ट करूँगा। यहाँ पर मैं मॉडिफाई में जाके और मॉडिफाई में अब जाता हूँ। अब मैं इसको स्टॉप लॉस को और ट्रेल करता हूँ, इसको कहते हैं स्टॉप लॉस ट्रेल करना। मैं अब अपने स्टॉप लॉस को बना देता हूँ, ये जैसे तेरह रुपये बीस पैसे में पहुँच गया, तेरह रुपये दस पैसे में पहुँच गया, तो मैं ग्यारह रुपये, ग्यारह रुपये या मैं सब, और कर सकता हूँ, बारह रुपये पचास पैसे पे मैं इसको ट्रेल करता हूँ। और ग्यारह रुपये बारह रुपये, हालांकि ये आ गया, वही रेट आ गया है, तो अभी ये नहीं ट्रेल हो पाएगा जैसे कि मैं देख पा रहा हूँ। अगर मैं अभी लगाऊंगा इसको तो तुरंत ये हिट हो जाएगा। तो मैं इसको थोड़ा सा और नीचे कर लेता हूँ, क्योंकि मैं आठ रुपये में कर रहा था और तेरह रुपये पे गया और नीचे आ गया। तो मैं थोड़ा इसको एक काम करता हूँ, अब आठ रुपये से दस रुपये कर देता हूँ। दस रुपये पे करके, या अभी देखिए तेरह के ऊपर फिर चला गया है, तो एक बार मैं इसको दस रुपये पचास पैसे पे और अपना ट्रिगर प्राइस दस रुपये साठ पैसे करके इसको ट्रेल कर देता हूँ। ये देखिए मैंने ट्रेल कर दिया। अब मेरा स्टॉप लॉस फिर से ट्रेल हो गया और मेरा अब थोड़ा कम नुकसान होगा, होगा नुकसान इसमें भी, लेकिन अब थोड़ा कम नुकसान होगा, दस रुपये पचास पैसे और दस रुपये साठ पैसे। अब मैं आपको दिखाऊंगा कि और आगे अगर गुंजाइश होती है तो मैं इस स्टॉप लॉस को और ट्रेल करूंगा। अभी मेरा प्रॉफिट नहीं आया, अभी मैं नुकसान में ही चल रहा हूँ, लेकिन मैं ये भी चाहता हूँ कि मेरा स्टॉप लॉस ट्रेल ना हो, मुझे प्रॉफिट पे ट्रेल हो स्टॉप लॉस। तो मैंने थोड़ा सा कम नुकसान पे भी रखा हुआ है। और अभी मैं देख पा रहा हूँ, आप जैसे कि यहाँ पर एल टी पी में भी देख पा रहे हैं कि बारह रुपये पंचानवे पैसे हो गया है, बारह रुपये पचहत्तर पैसे हो गया है, बारह रुपये तेरह रुपये हो गया है। तो अगर ये चौदह पंद्रह के आगे जाने लगता है तो इसके बाद मैं थोड़ा स्टॉप लॉस को अपने प्रॉफिटेबल में ट्रेल कर दूंगा। अभी मैं वेट कर रहा हूँ कि ये प्रॉफिटेबल पे अभी थोड़ा बहुत जा गया है, जैसे यहाँ पर देख पा रहा हूँ मैं अपने टोटल प्रॉफिट लॉस ये देखिए दिख रहा है यहाँ पर। और मैं अब एक, बारह रुपये पाँच पैसे, ग्यारह रुपये पंचानवे अभी यही चल रहा है यहाँ पर।
ये तो मैं वेट कर रहा हूँ कुल मिला के। इसमें वेट काफ़ी करना पड़ता है। आप स्टॉप लॉस ट्रेल करना मतलब कि आपको लंबा प्रॉफिट इसमें बुक होगा और स्टॉप लॉस को आप ट्रेल करते रहेंगे और आपका नुकसान जो है वो भी कवर हो, मतलब एक आपका नुकसान नहीं होना चाहिए। स्टॉप लॉस ट्रेल करने का मेन पर्पस होता है कि आप नुकसान में ना रहें कभी आगे भी। मतलब हम टारगेट बुक नहीं कर रहे हैं और स्टॉप लॉस को ट्रेल करते जा रहे हैं, मतलब कि अपन नुकसान नहीं। जैसे अब देखिए तेरह रुपये पचहत्तर पैसे में हो गया। अब मैं फिर से एक बार स्टॉप लॉस में जाता हूँ और स्टॉप लॉस को ट्रेल करता हूँ। जैसे अब मैंने दस रुपये में लगाया हुआ था, दस रुपये पाँच पैसे का मेन प्राइस लगाया हुआ था, ये देखिए। तो अब इसको मैं एडिट करके और अब इसको मैं थोड़ा सा ग्यारह रुपये पचास पैसे पे लगा के और ग्यारह रुपये साठ पैसे कर देता हूँ। और ये देखिए अब मैं प्रॉफिटेबल स्टॉप लॉस में हूँ, मतलब कि अब अगर मेरे को किस कुछ भी हो जाए, अगर यहाँ तक आएगा तो भी मैं प्रॉफिट में ही रहूँगा। मतलब मैंने एक तरह से अपना टारगेट भी ये बना दिया है, एक स्टॉप लॉस ट्रेल भी कर दिया है। अब मैं वेट करूँगा कि ये क्या इसी पे आके हिट हो जाएगा। अगर हिट हो जाएगा तो मैं यहाँ पर अपने एग्जिट कर जाऊँगा, और अगर नहीं हिट होता है तो मैं स्टॉप लॉस को ऐसे ही ट्रेल करते रहूँगा। लेकिन हाँ, स्टॉप लॉस कई बार ऐसा होता है कि स्टॉप लॉस को आपको ट्रेल कहाँ करवाने के लिए ये भी डिसाइड करना रहता है कि कहाँ से हम ऐसा क्या मतलब किस पॉइंट पे हम डालें कि वो ट्रेल भी ना हो। और कई बार क्या होता है अपने स्टॉप लॉस को हिट करता है और हिट करने के बाद मार्केट एकदम ऊपर भाग जाता है, ऐसा कई बार होता है। तो स्टॉप लॉस ट्रेल करने में हमको ये भी ध्यान देना है कि हमको कब किस जगह पे ऐसा लगाना है कि हमारा प्रॉफिट भी रहे और स्टॉप लॉस जल्दी से हिट भी ना हो। इसलिए मैंने काफ़ी पीछे, मैं चाहता तो बारह रुपये पचास पैसे में भी लगा सकता था, जैसे आप एल टी पी में देख पा रहे हैं, ये देखिए, तो अभी तक वो हिट हो जाता। लेकिन मैंने जानबूझ के नहीं लगाया कि अभी यहाँ पर हिट हो ही जाएगा, तो मैंने उस, उसको नहीं किया। अब ये ग्यारह पचासी ग्यारह नब्बे पे भी आ रहा है, लेकिन ग्यारह पचास पे जैसे आएगा, ग्यारह साठ पे आएगा तो मेरा हिट हो जाएगा। तो यहाँ तक नहीं आ रहा है, मतलब देखिए ये हिट हो गया। अब यहाँ पे भी आके हिट हो गया, मतलब कि अपना हिट हो गया। अब देखते हैं अपन कि ये ग्यारह पैंसठ पे आके, ग्यारह पचपन पे आके, ग्यारह साठ सत्तर पे आके ये देखिए आ रहा है। ये ये हिट तो हो गया, मेरा प्रॉफिट भी हो गया, स्टॉप लॉस ट्रेल भी हो गया मेरा। मतलब मेरा स्टॉप लॉस तो हुआ, मेरा नुकसान तो हुआ, लेकिन प्रॉफिट में नुकसान हुआ। अब ये ग्यारह चालीस, ग्यारह पच्चीस, तो मैंने मतलब एक देख-, देखिए यहाँ पर मैंने सही स्टॉप लॉस लगाया तो ये देखिए ग्यारह पे आ गया, अब ग्यारह दस पे आ गया, ग्यारह पंद्रह, ग्यारह हो सकता है दस पे भी आ जाए, मतलब मेरा नुकसान भी नहीं हुआ, मेरा स्टॉप लॉस भी ब-, लग गया। तो इस प्रकार से मैं स्टॉप लॉस को कैसे ट्रेल करना है वो आपको मैंने बताया। और स्टॉप लॉस ऐसा लगे कि एक बार अपना प्रॉफिट हो जाए तो नुकसान ना हो। अब यहाँ पे देखिए, ये अभी अगर, ए, इस डायरेक्शन में आता तो क्या पंद्रह रुपये का मेरा फ़ायदा होता? नहीं होता। तो इसीलिए मैंने स्टॉप लॉस को भी लगाया और स्टॉप लॉस को ट्रेल भी किया। इसी प्रकार अभी तो काफ़ी कम मूवमेंट वाला शेयर है और कम, काफ़ी कम मूवमेंट हो रही है। जब ज़्यादा मूवमेंट होता है मार्केट में तो काफ़ी ये देखिए अब दस रुपये नब्बे पैसे भी आपने देखा अभी थोड़ी देर पहले। तो ये इस तरह से हम यहाँ पर स्टॉप लॉस को ट्रेल करते हैं और स्टॉप लॉस को ट्रेल करके हम उसको वो करते हैं। अगर मैंने दस रुपये नब्बे पैसे के नीचे का स्टॉप लॉस लगाया होता तो ये हिट नहीं होता। ये देखिए वापस से बारह में चला गया। मतलब कि मेरा स्टॉप लॉस लगाना थोड़ा सा अच्छा भी था और थोड़ा सा दुख भी होगा कि यार बारह तक तो आ ही गया है ना, तेरह तक गया था। तो अपने को ये ज़रूर डिसाइड करना पड़ेगा कि स्टॉप लॉस को हम कहाँ पे लगाएं जहाँ पे हिट भी ना हो और इस अपना नुकसान भी ना हो। अगर बाई चांस हिट हो जाता है तो अपना नुकसान भी ना हो। तो मैंने सही जगह पे लगाया और मेरा नुकसान नहीं हुआ, ये ट्रेड मेरा प्रॉफिटेबल ही रहा। आप जैसे कि देख पा रहे हैं पंद्रह रुपये का मेरा प्रॉफिट ही हुआ है, मेरा प्रॉफिट ही हुआ है और इसमें पंद्रह रुपये का प्रॉफिट होके मैं अपना स्टॉप लॉस हिट करा लिया हूँ। तो ये तो एजुकेशनल पर्पज़ से मैंने इस वीडियो को बनाया है, तो मैंने जल्दी आपको दिखा दिया। अगर मैं अच्छे से काम करता तो मैं अभी इसको ट्रेल, ट्रेल और करता रहता या फिर उस जगह पे लगा के रखता जहाँ पे ए, ए, मेरा स्टॉप लॉस हिट भी ना होने पाए और मेरा नुकसान भी ना हो। तो उसमें आप अपने से दिमाग लगा सकते हैं। इस प्रकार से अपन क्या टारगेट ना लगा के अपन स्टॉप लॉस लगाते हैं और बार-बार आगे बढ़ते रहते हैं और जितना अपन आगे जाते हैं उतना ही अपने को प्रॉफिट होता जाता है और अपना स्टॉप लॉस भी ट्रेल होता चलता है। तो स्टॉप लॉस ट्रेलिंग एक बहुत अच्छी टेक्निक है जिससे हम अपने, अपने टारगेट को भी एकदम वो नहीं, ए, मतलब टारगेट को भी मतलब एकदम डिसाइड नहीं कर देते, क्योंकि मार्केट अगर ऊपर जाना है, अब आप मान लो कि ये, ए, बारह रुपये पे भी चल रहा है तो बारह रुपये पे चल रहा है, अब मैं तो ये अभी बीस रुपये पे चला जाए, हमने चलो मैंने तो बुक कर लिया, लेकिन अगर स्टॉप लॉस मैंने आठ रुपये का ही लगाया होता तो अभी ये स्टॉप लॉस हिट नहीं होता, और जब ये बीस रुपये पे चल जाता तो मैं पंद्रह रुपये पे लगा देता स्टॉप लॉस, हैं, तो मेरा टारगेट जो है वो भी आगे बढ़ता रहता और मेरा स्टॉप लॉस जो है वो हिट भी नहीं होता। तो और हिट हो भी जाता तो मेरा पंद्रह रुपये पे अगर होता तो मैं पच्चीस क्वांटिटी खरीदा हूँ तो मतलब मेरे को, अ, करीबन फिर भी चार रुपये का फ़ायदा होता, तो चार रुपये मतलब पंद्रह चौको साठ रुपये का फ़ायदा फिर भी होता मेरा, मतलब स्टॉप लॉस हिट भी हो जाता। मतलब अपने प्रॉफिट को रोकना, हमको लॉस ना लगने पाए। मतलब कई बार ऐसा होता है, कई बार ऐसा होता है कि प्रॉफिट अपन बुक नहीं कर पाते हैं और लॉस अपने को लग जाता है बाद में। तो उसके लिए यहाँ पर अपने को प्रॉफिट को रोकना है और रुक जाना है। मैंने प्रॉफिट को रोक लिया, देखिए अभी ग्यारह सत्तर पे यहीं पे चल रहा है, हो सकता है बहुत नीचे भी चला जाए, लेकिन मैं अपने प्रॉफिट को रोक लिया है। मैंने, मैंने एक फिक्स उसमें इसको लगा लिया और अपना ट्रेड ख़त्म कर लिया। ये देखिए ऑर्डर बुक में अपन जाते हैं और ऑर्डर बुक में आप देख ही रहे हैं कि यहाँ पर मैंने दस रुपये पंचानवे पैसे में ख़रीदा और ग्यारह रुपये पंचानवे प-, पचपन पैसे में मैंने बेच दिया। मतलब ऑलमोस्ट, सिक्सटी पैसे का प्रॉफिट मेरा हुआ है यहाँ पर। तो ये प्रॉफिटेबल ट्रेड हुआ मेरा, एक प्रॉफिटेबल स्टॉप लॉस हुआ। तो इससे मेरे को ये हो गया कि मैं प्रॉफिट पे ही मार्केट से बाहर आ गया हूँ। मैंने प्रॉफिट एक बार देखा, उस प्रॉफिट को मेंटेन किया इस तरह से। तो दोस्तों इस प्रकार से इतने डिटेल में कोई भी आपको मार्केट में नहीं बताएगा और मैं बता रहा हूँ, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और लाइक बटन तो आप लोग बहुत कम दबाते हो, तो मैं चाहता हूँ कि लाइक तो दबाइए, एक लाइक तो बनता है। लाइव ट्रेड मार्केट में मैं आपको पूरा डिटेल में बताता हूँ, तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए ताकि आपको जो भी मेरी वीडियो है वो मिलती रहे। और मैं अपना एक प्रैक्टिस का वीडियो भी मैंने बनाया है, एक प्रैक्टिस किस तरह से अपन बिना कम पैसों में या बिना पैसे के, एकदम पैसा आपके पास नहीं भी हो तो किस प्रकार से हम प्रैक्टिस करते हैं मार्केट में, किस तरह से हम फिंगर ट्रेडिंग करेंगे, उसका भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है, वो आई बटन में ऊपर आपको मिल जाएगा। और अगर आपके पास ज़ेरोधा का अकाउंट नहीं है तो ज़ेरोधा का अकाउंट नहीं है तो आप प्लीज़ मेरे डिस्क्रिप्शन में जाके ज़ेरोधा का अकाउंट खोल सकते हैं। अगर अकाउंट खोलने में कोई भी समस्या आती है तो आप मुझे मेरे व्हाट्सअप नंबर जो नीचे आपको दिख रहा है उसमें व्हाट्सअप भी कर सकते हैं, व्हाट्सअप से भी पूछ सकते हैं और कॉल करके भी पूछ सकते हैं। अगर मुझे टाइम होगा तो मैं ज़रूर आपको जवाब दूंगा। तो इस प्रकार से मैंने, आपने देखा कि मैंने स्टॉप लॉस ट्रेल देखिए, आप अब आप आँख के सामने आपको दिख रहा है सब कुछ। मैं अभी एंडिंग करने जा रहा हूँ और इसका भी एंडिंग हो रहा है, ये देखिए नौ रुपये पचास पैसे, मतलब हमने अपने लॉस को बचा लिया, ये देखिए। तो इस प्रकार से अच्छी एंडिंग हो रही है और मैंने जो स्पर्श करना चाहा वो भी हो गया। तो thank you very much, thanks for watching my video. Please like, subscribe and bell icon जरूर दबा दीजिएगा ताकि आप आगे भी मेरी वीडियो Share MARKET से संबंधित सारी वीडियो आपको मिलती रहे। Thank you.